दोस्तों आज के वीडियो में आप देखोगे कि Angel One app का यूज़ करके कैसे आप आईपीओज में अप्लाई कर सकते हो। एंड दोस्तों अगर आपका Angel One में अकाउंट नहीं है तो मैंने इसकी account opening link pin comment में ही दे दी है, वहीं पे आप क्लिक करोगे तो आप ऐसे वाले वेब पेज पे आ जाओगे। दोस्तों अब मैं आपको Angel One app के अंदर ले चलूँ, इससे पहले आपको बता दूं कि अब आप इस वीडियो को देखोगे portrait मोड में। सो दोस्तों जैसे आप अपने मोबाइल फोन को नॉर्मली यूज़ करते हो व्हाट्सएप यूज़ करने के टाइम या शॉर्ट्स Videos देखने के टाइम, वैसे ही अब आप अपने मोबाइल फ़ोन को सीधा पकड़ लीजिए अपने हाथ में। एंड दोस्तों अगर आपको मेरा ये वाला तरीका अच्छा लगे कि ये जो portrait मोड में आपको tutorial बता रहा हूँ, तो प्लीज़ आप वो मुझे नीचे कमेंट्स में बताना ताकि मेरे आने वाले Videos भी मैं इसी तरीके से बनाऊँ। तो अब चलते हैं यहाँ से बाहर और अब Angel One app के अंदर चलते हैं। दोस्तों जैसे ही आप ऐप के अंदर आओगे तो आपको सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। ये जो लॉगिन details है ये आपको Angel One के तरफ से ही आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे मिल जाती हैं। एंड अब ये है ऐप की होम स्क्रीन। अब आपको क्या करना है कि आपको ipo में अप्लाई करने के लिए यहाँ पे ये जो दिया है, ये जो थ्री बार्स है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे फिर आपको यहाँ पे ये ट्रेड का ऑप्शन नज़र आएगा। इस ट्रेड के ऑप्शन के अंदर आपको क्लिक करके यहाँ पे ipo का ऑप्शन नज़र आता है, this one. फिर आप जैसे ही ipo पे क्लिक करोगे तो आप अंदर आ जाओगे। चलो मैं टैप कर देता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप ये ipo के सेक्शन के अंदर आते हो तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें नजर आती है। First is ipo list and second is order book. ipo list पे आप देख पा रहे हो अभी ये जो पेटीएम लिमिटेड का जो ipo है ये अभी ओपन है। सेम वे में इसी के नीचे लेटेंट व्यू एनालिटिक्स इसका जो ipo आने वाला है ये है, then sapphire foods limited. तो ऐसे जितने सारे ipo आने वाले हैं ये यहाँ पे बता दिए जाते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि ये ipo में हमें details क्या बताते हैं। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है कि ये देखिए ओपन नाउ। ओपन नाउ का मतलब है कि अभी ये ipo ओपन हो चुका है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब अगर बात करें यहाँ पे ये कितने दिनों तक ओपन रहेगा तो यहाँ पे लिखा है closing in one days. So normally कोई भी ipo जब आता है तो वहाँ पे वो तीन दिन के लिए ओपन होता है एंड ये ipo अब वन डे में क्लोज होने वाला है, ठीक है। तो जिसका मतलब ये है कि इसका आज दूसरा दिन चल रहा है। यहाँ पे आपको कंपनी का नाम देखने मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पेटीएम लिमिटेड ये लिख के आ गया। इसी के नीचे ये लिखा जाता है कि ये कब क्लोज होने वाला है। So this is closing on tenth of November, ये बहुत ही मेन चीज़ है। फिर इसके बाद यहाँ पे इसका प्राइस बैंड लिखा गया है। सो, इसका लोअर प्राइस बैंड है 2080 एंड अपर प्राइस बैंड है 2150। अब मैं ये मार्किंग्स को फिर क्लियर कर दूं। अब नीचे की बात करें तो यहाँ पे हमें ओवरऑल सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखने मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं आपको एक प्रो टिप शेयर करूँ तो वो ये है कि यहाँ पे जब भी ये ARQ IPO predictor listing gains high बताता है तो उन IPOs में आप ऑब्वियसली आगे चल के आप अप्लाई कर सकते हो।
सो इसका ये ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है। ऑल्दो दोस्तों स्टॉक मार्केट है, आने वाले you know परफॉर्मेंसेस का कोई भी यहाँ पे गारंटी नहीं होती, इस चीज़ का आप ध्यान लेके चले, इसको आप डिस्क्लेमर के तौर पे ही पकड़ के चले, ठीक है। फिर यहाँ पे दोस्तों आप जब ये नो मोर ये जो दिया है इस पे आप क्लिक करोगे ना तो देखिए क्या आता है। सो इस पे जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें बता दिया जाता है कि पेटीएम लिमिटेड का ये जो ipo है ये क्लोज हो रहा है इस डेट को, ये हमने बाहर भी देख लिया। यहाँ पे आपको लॉट क्वांटिटी छः शेयर्स, मतलब एक लॉट जब आप अप्लाई करोगे तो ये छः शेयर्स का होगा। लॉट की साइज होगी एक से पंद्रह की, मतलब कि आप मिनिमम एक लॉट अप्लाई कर सकते हो एंड मैक्सिमम आप पंद्रह लॉट अप्लाई कर सकते हो as a retail investor. Retail को डिस्काउंट यहाँ पे ज़ीरो है। इन्वेस्टमेंट की अमाउंट देखिए बारह हज़ार चार सौ अस्सी से one lakh ninety three thousand five hundred. So अगर आप पंद्रह लॉट अप्लाई करोगे तो आप one lakh ninety three thousand five hundred का यहाँ पे आप एप्लीकेशन करोगे। इसके इश्यू की साइज इतनी है। ओवरऑल सब्सक्रिप्शन स्टेटस ये हमने बाहर भी देख लिया एंड ARQ प्रेडिक्टर ये मैंने आपको बता दिया है। इसी के नीचे देखिए यहाँ पे ये मेंशन है कि performance of over subscribed IPOs। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो ये देखिए ओवर सब्सक्राइब्ड IPOs की कैसी परफॉर्मेंस रही आपको बता दिया जाता है। अब चलते हैं एक बार बैक एंड यहाँ पे हमें नीचे वैसे तो ये अप्लाई का बटन मिल ही जाता है, बट चलो मैं आपको बाहर से बताता हूँ कि आपको इसे कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे ये जो आपको अप्लाई का बटन मिला है, अब आपको करना है इस पर क्लिक। ऐसे आप क्लिक करोगे फिर आप अंदर आ जाओगे इस ऑर्डर फॉर्म पे। अब यहाँ पे ऑर्डर फॉर्म में अगेन ऑब्वियसली कंपनी का नाम है, ये सारी डिटेल्स यहाँ पे मेंशन्ड है। यहाँ पे लॉट साइज में देखिए ये बाय डिफॉल्ट वन क्वांटिटी लिखा हुआ है। अगर मैं ये एक लॉट के लिए अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे मिनिमम जो है, अगर मैं कट ऑफ प्राइस पे अगर इसे अप्लाई करूँ विच इज़ टू वन फाइव जीरो, तो मेरा अमाउंट जो है वो ट्वेल्व थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ वो मेरी जो लिंक्ड बैंक है इस Angel One अकाउंट के साथ वहां पे वो ब्लॉक कर दिया जाएगा। इसके बाद ये सारी चीजें मैं चेक कर लूं यहाँ पे, फिर मुझे मेरा जो यूपीआई आईडी है ये मुझे मेंशन करना है। इसी के नीचे आपको डीमैट अकाउंट नंबर मतलब बेनिफिशियरी आईडी बताया जाता है। सो ये वो डीमैट अकाउंट नंबर है जो मेरे ट्रेडिंग अकाउंट के साथ लिंक्ड अप है। फिर इसी के नीचे आपको यहाँ पे ये पेएबल अमाउंट का भी ऑप्शन मिलता है। सो येस ऑब्वियसली ये हमने ऊपर जो आपने जितने लॉट इनपुट किए हैं ये उसी हिसाब से यहाँ पे अमाउंट चेंज हो जाती है। तो अगर सपोज करो कि अगर आप यहाँ पे एक लॉट के बदले ये जो वन लॉट लिखा है यहाँ पे अगर आप दो लॉट अप्लाई करते हो तो आप देख पाओगे कि नीचे की जो अमाउंट है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड हो गई। इसी के बदले आप थ्री लॉट्स अप्लाई करो तो थर्टी एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड हो गया। मैक्सिमम पंद्रह लॉट मैं यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ which is one lakh ninety three thousand five hundred. अब चलो मैं यहाँ पे मेरा यूपीआई आईडी मेंशन कर देता हूँ एंड फिर हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। सो अब यहाँ पे आप सारी की सारी डिटेल्स को मेंशन करके क्रॉस चेक कर लोगे। मैंने मेरा यूपीआई आईडी डाल दिया है। अब मुझे सिर्फ सिंपली इन्वेस्ट पे करना है क्लिक। तो अब हम ये जो नीचे जो ये इन्वेस्ट का बटन दिया है ना, इस पे हम टैप कर देंगे। ये करने के बाद ये देखिए ये बता रहा है कि रेडी टू इन्वेस्ट, या तो आप यहाँ पे कैंसिल करो या कंफर्म करो। तो ऑब्वियसली आप कंफर्म कर लोगे। अब आप देख पा रहे हो यहाँ पे आ चुका है ऑर्डर प्लेस्ड। तो अब यहाँ पे बता रहा है कि you will receive the notification on your UPI app within sixty minutes. So basically जैसे ही आपने यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर दिया ना, फिर ये जो ऑर्डर है ये यहाँ से जाता है आपके यूपीआई ऐप में, मतलब वहाँ से आपको एक नोटिफिकेशन आ जाता है। ये नोटिफिकेशन आपको बताएगा कि आपको ipo मैंडेट को करना है अप्रूव। अगर आप भीम यूपीआई ऐप का यूज़ करते हो तो ये काफ़ी आसान है। उसकी जो नोटिफिकेशन की टोन है वो भी बहुत ही मस्त अलग है, जिससे आपको पता चल ही जाता है कि आपको मैंडेट आ चुका है। तो आपको मैंडेट आए, आप उसे अप्रूव कीजिए। वहाँ पे आप जो आपका यूपीआई का पिन है वो आप एंटर करोगे। अमाउंट को आप क्रॉस चेक कर लेना कि आपने जिस अमाउंट के लिए अप्लाई किया है वही वहाँ पे शो कर रहा है ना। फिर आप उसे अप्रूव करोगे एंड आपका मैंडेट क्रिएट हो जाएगा। इसी के बाद आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा कि भाई ये जो ऑर्डर आपने प्लेस कर दिया, आपने जो मैंडेट अप्रूव कर दिया, तो आपका फिर ipo का स्टेटस क्या चल रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत ही क्लियरली मेंशन्ड है, वो ये कि आज आपका ऑर्डर प्लेस हो चुका है, आपको ये जो पेमेंट है ये अप्रूव करनी है बिफोर 11 नवंबर 2021, मतलब कि यहाँ पे आपको वो तारीख के साथ बता दिया जाता है जब आपको अप्रूव करना है, और फिर आपको अलॉटमेंट 15 नवंबर तक पता चल जाएगा। आप चाहो तो यहाँ से आप ऑर्डर स्टेटस पे क्लिक करके आपके जो ऑर्डर बुक में ये जो स्टेटस बता रहा है ये आप देख पाओगे। अगर आप इस ऑर्डर को मॉडिफाई करना चाहते हो तो आपको सिर्फ सिंपली ये जो कार्ड है ना पेटीएम लिमिटेड का, मतलब कि जो भी जिस कंपनी के ipo में आपने अप्लाई किया है वहाँ पे बस आपको इस तरीके से टैप करना है। फिर नीचे आपको कैंसल एंड मॉडिफाई ये दोनों का ही ऑप्शन आ जाता है। सो दोस्तों इसी तरीके से सिंपली आप Angel One app में आईपीओस के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हो तो आप वो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर पूछेगा। मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए। आपका हर एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है ऐसे ही बेहतरीन Videos बनाने के लिए। मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए एंड बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिए।